जय हिंद मेरे प्यारे भाइयों, मैं ललित आज आपका फिर से स्वागत करता हूँ turbo affairs पे। तो दोस्तों, न्यूज़ क्या है? न्यूज़ ये है कि Assam में एक Police Station को जला दिया गया और अगले ही दिन पुलिस वालों ने वहाँ जेसीबी चलवा दी घरों पर। तो दोस्तों, ये न्यूज़ है। तो इस न्यूज़ में, इस वीडियो में ये जानते हैं कि क्या पुलिस पुलिस वालों के पास ऐसी पावर होती है कि वो एक दिन के ही अंदर किसी के घर जेसीबी चलवा सकती है, और custodial death क्या होती है, ये किस आईपीसी के अंदर आती है, और अगर पुलिस ही या कोई अत्याचार करती है आम जनता के ख़िलाफ़ तो आम जनता उस पर क्या कर सकती है, ये सारी बातें जानते हैं। तो मेरे भाई न्यूज़ क्या है इस ये जान लेते हैं। ये मेरे भाई आप फ़ोटो देख सकते हैं कि कैसे Police Station को जला दिया गया। और ये पूरी न्यूज़ ये है, इस न्यूज़ न्यूज़ में भी मेरे भाई दो पहलू हैं, और ये दो पहलू क्या हैं? एक पहला पहलू पुलिस वालों का है और दूसरा पहलू फैमिली वालों का है जिनका घर तोड़वाया गया। ये आप देख सकते हैं, इनके ऊपर जेसी जेसीबी चलवाई गई। तो मेरे भाई पुलिस वालों की अगर स्टोरी आप सुनेंगे तो उन्होंने कहा कि शुक्रवार की रात को वो एक मछुआरे को दारू पीती अवस्था में Police Station लाते हैं और वहाँ उससे गिरफ़्तार करते हैं, और अगले दिन जब वो बीमार हो जाता है तब वो उसे सरकारी अस्पताल लेकर जाते हैं और उसकी बीवी बीवी भी वहाँ आती है और उसे पानी वानी पिलाती है, लेकिन कुछ देर बाद वो उसका पति मर जाता है, वहाँ मृतक घोषित कर दिया जाता है। ये पुलिस वालों की स्टोरी है। लेकिन अगर आप फैमिली वालों की स्टोरी जानेंगे तो फैमिली वाली ये कहती है कि वो हमारे पति को, उसकी वाइफ बताती हैं कि हमारे पति को शुक्रवार की रात को गिरफ़्तार किया गया और जब हम उन्हें छुड़वाने गए अपने पति को, तब पुलिस वालों ने कहा हम छोड़ तो देंगे लेकिन उससे पहले आपको दस हज़ार रुपये और एक बतख देनी पड़ेगी। ये उन्होंने घूस मांगी। तो उनकी पत्नी ने कहा बतख तो हम अभी दे देते हैं, बतख उन्होंने ला कर दे दी और दस हज़ार रुपये का बंदोबस्त हम अगले दिन तक करके दे देंगे, बस आप मेरे पति को छोड़ दीजिएगा। ये कहकर वो चली जाती है और शनिवार को दोपहर में वो पहुंचती है दस हज़ार रुपये लेकर। तब पुलिस वाले कहते हैं कि वो वहाँ हॉस्पिटल में है। जब लेकिन हॉस्पिटल हो जाती है तब उसे पता चलता है कि उसका पति मर चुका है और ये बहुत बवाल हो जाता है कि अब दस हज़ार रुपये भी नहीं ले रहे हैं और मेरा पति मर भी गया। तो फिर वो जाती है गांव में, रोते रोते जाती है और अपनी पूरी पीड़ा बताती है कि कैसे पुलिस वालों ने मार दिया, और पूरे गांव ये सुन के झुलझुला जाते हैं, बवाल हो जाता है वहाँ पर और सब एकजुट हो जाते हैं, चल पड़ते हैं चालीस पचास लोग Police Station की ओर और, और उसी दिन फूंक देते हैं Police Station को। और इसमें दो तीन पुलिस वाले को चोट भी लग जाती है और पुलिस वालों ने दो तीन लोगों को गिरफ़्तार कर लेते हैं। ये मेरे भाई थे पूरी स्टोरी। ये पूरी स्टोरी और दो पहलू जो भी हैं ये मैंने आपको बता दिया। अब इसके बाद पहुंचती है टीम टीम्स जब संडे को पहुंचती है, जब पता चलता है टीम को, न्यूज़ वालों को पता चलता है कि उन्होंने वहाँ पे चार पांच लोगों के घर को तोड़वा दिया है, जेसीबी चलवा दी है। तब पुलिस वालों से पूछती है क्या आपको ये परमिशन मिला था, परमिट मिला था कि आप वहाँ पे जाके जेसीबी चलवा दें? तो पुलिस वालों ने कहा हाँ, मुझे परमिट मिला था। डीजीपी से पूछते हैं तो डीजीपी ने भी कहते हैं कि हाँ, उन्होंने परमिट मिला होगा तभी उन्होंने करवा दिया। तो फिर ये जानने के लिए क्या उन्हें सच में मिला था, ये आदेश मिला था कि तोड़वाने के लिए, घर तोड़वाने के लिए आदेश मिला था, तो वो पहुंच जाते हैं कमिश्नर के घर कि कमिश्नर को फ़ोन करते हैं, लेकिन कमिश्नर वहाँ पे नहीं मिलते हैं। तो कमिश्नर के जान पहचान वाले वहाँ सरकारी कर्मचारी से पूछ पूछते हैं कि क्या पुलिस वालों ने कोई एप्लीकेशन दिया था ऐसा वहाँ पर घर तोड़वाने के लिए, घर घर तोड़ने के लिए कोई ऐसा एप्लीकेशन ऐसा आया था? तो फिर वो कहते हैं कि ऐसी कोई एप्लीकेशन नहीं आई हमारे यहाँ जिससे घर तोड़वाया जाए। तो फिर ये बातें ऐसी चलती हैं। तो पुलिस वाले कहते हैं कि ये जो भी मैंने घर तोड़े हैं ये सारे इलीगल बने थे, ये कानून के ख़िलाफ़ बने थे, ऐसे ही उन्होंने कब्जा करके रखा था, उन्हीं के घर हमने तोड़े हैं। और पुलिस वालों से कहते हैं अगर आपने जो ये सब तोड़वाया है, पुलिस जला है, इस पर आप क्या कहेंगे? तो पुलिस वालों ने कहा कि अगर कोई भी व्यक्ति पुलिस जलाता है, पुलिस Police Station जलाता है, तो अगर वह यह सोचता है कि उसके ख़िलाफ़ कुछ ना हो तो ये उसकी भूल है, उस पर बहुत ही ज़्यादा कड़ी कार्रवाई होगी और ये इसका सबूत है कि वहाँ घर तोड़वा दिया गया। तो फिर इस पर हेमंत बिस्वा जो Assam के सीएम हैं वो भी प्रतिक्रिया देते हैं, उनसे पूछा जाता है। तो फिर वो कहते हैं कि अगर हमारी सरकार में अगर कोई ऐसा करता है तो उस पर कड़ी से कड़ी सज़ा होगी। तो मेरे भाई अब जानते हैं कि ये Police Station के अंदर जो मरा था इंसान, तो उसे कहते क्या हैं? मेरे भाई इसे कहते हैं custodial death. और custodial death ये सेक्शन 304 आईपीसी के अंदर आती है। इसमें ये होता है कि अगर कोई भी Police Station के अंदर अगर कोई मर जाता है तो फिर वो Police Station का जो इंचार्ज होता है उस पर ये ज़िम्मेदारी आती है, उसे वो जवाब देना होता है कि आखिर क्या हुआ, पूरी इन्वेस्टिगेशन होती है। तब अगर वो पाया जाता है कि उसने कोई अत्याचार किया है उस पर, तो फिर उसे गिरफ्तार किया जाता है और उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाती है। और मेरे भाई अगर वो कोई भी Police Station या फिर Police Station का कोई भी पुलिस वाला अगर वही उस पर ही उसके ख़िलाफ़ ही अगर आपको आवाज़ उठानी है तो आप Police Station ही पुलिस Police Station तो नहीं जा सकते आप, तो आप कहाँ जाएंगे? तो मेरे भाई आप जा सकते हैं डीएम के पास सबसे पहले। और अगर डीएम के पास आपको डर लगता है तो आप अपने प्रधान के पास जा सकते हैं, वो डीएम के पास जाएगा, आपकी बात सुनवाई करवाएगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि डीएम भी सब मिले जुले हैं, एकजुट हैं, सब ऐसा ही चल रहा है, तो आप सबसे आसान तरीका और सबसे फुल प्रूफ तरीका ये है कि आप चुपके से जो भी वारदात हो रही है, जो भी अगर घूस वूस जो भी लेना देना हो रहा है, उसकी वीडियो बना ले और वो वीडियो मीडिया को दे दे। वो मीडिया और एक ही मीडिया को नहीं, बहुत सारी मीडिया को दे, जिससे आपकी बात जल्दी से जल्दी पहुँचे। और अगर मीडिया को देने के साथ साथ आप उसे किसी भी अपोजिशन पार्टी को दे दें, जो पार्टी रूल कर रही है उसे नहीं, क्योंकि जो रूल करता है, अगर आप किसी भी घर में अगर कोई भी व्यक्ति अगर कोई दोषी पाया जाता है तो अपने घर के खिलाफ़ वो ज़्यादा बातें नहीं करता है, कार्रवाई इतनी जल्दी नहीं करता है। लेकिन अगर पड़ोसी के खिलाफ़ अगर कोई कह दिया जाए कि इनके घर ने कोई गलती की है तो आप वहाँ पे तुरंत ही मुद्दा खड़ा हो जाता है। और अपोजिशन के पास, उनके पास तो एक मुद्दा चाहिए किसी भी काम करने के लिए, वो तुरंत तैयार ही रहते हैं कि ऐसे चीज़ें मिले उन्हें। तो इससे आप कार्रवाई कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं और पहुंचा सकते हैं और आपकी बात का निवारण भी होगा। और बहुत सारे लोग होते हैं जो मदद करते हैं, लेकिन बस आपको ये चीज़ें जानना ज़रूरी है। और मेरे भाई, कानून को जानना सबसे ज़रूरी बात है। अगर आप कानून को नहीं जानते हैं तो आप बहुत ही कहीं ना कहीं समाज में बहुत ही पीछे रह जाते हैं और लोग आपसे अत्याचार करते हैं। तो मेरे भाई, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं मेरे भाई turbo affairs पे। जय हिंद, जय भारत।